हेलो दोस्तों, welcome back to my channel craze for study. दोस्तों, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास सेवन का Geography लेसन फाइव हम स्टार्ट कर रहे हैं। इस चैप्टर का नाम है बिन पानी सब सून। दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहती हूँ। मैंने अपने कम्युनिटी टैब में एक पोस्ट किया है, उसमें मैंने लिखा है कि आप लोगों को वीडियो किस टाइम पे चाहिए, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल पे जाइए, कम्युनिटी टैब ओपन कीजिए और वहाँ पर जाकर वोट कीजिए कि आपको वीडियो किस टाइम में चाहिए, तो मैं उसी टाइम में आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करूँगी। तो चलिए हम बात करते हैं आज के वीडियो के बारे में। आज का हमारा वीडियो class सेवन Geography का है, लेसन फाइव। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर में पानी के बारे में दिया गया है। फर्स्ट पेज में आ, सब कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें नहीं दी गई है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको फिगर दिख रहा है, यहाँ पर दर्शाया गया है सफ़ेद रंग का जो यहाँ पे दिया गया है ये स्थल मंडल है। जैसे कि सफ़ेद भाग यहाँ पर जितने भी हैं वो स्थल मंडल है, यानी कि सूखा है, ज़मीन है। और जो नीला कलर का दिख रहा है वो जल मंडल है, यानी कि यहाँ पे जितना भी नीला कलर का दिख रहा है उन सभी पे पानी है। पृथ्वी के इकहत्तर प्रतिशत भाग पर जल है और उनतीस प्रतिशत भाग पर स्थल है। दोस्तों, मैंने इस चैप्टर में जिस भी सेंटेंस को अंडरलाइन किया है वो सभी इम्पोर्टेंट हैं और याद रखने योग्य हैं, तो आपको पढ़ने के साथ साथ इसे याद भी रखना है। पृथ्वी पर कुल इकहत्तर प्रतिशत जलमंडल है, जिन्हें नक्शे पर नीले रंग से दिखते हैं, लेकिन इतना पानी हमारे पीने लायक है ही नहीं। पानी हमारे पृथ्वी पर बहुत है, लेकिन सभी पानी जो है पीने लायक नहीं है। जैसे कि समुद्र का जल, समुद्र का जल हम बिल्कुल भी नहीं पी सकते क्योंकि वो बहुत खारा होता है, बहुत नमकीन होता है, तो इसलिए हम समुद्र का जल नहीं पी सकते। और नदियाँ, तालाब, नहरें, कुएँ, इन सब का जल भी हम नहीं पी सकते क्योंकि ये गंदा होता है। इन सब जल को पीने लायक हमें बनाना पड़ेगा तभी हम पी सकते हैं, यानी इन सबको साफ़ करके हमें पीना पड़ेगा। हम सिर्फ मीठा पानी ही पी सकते हैं। उपलब्ध कुल जल का सिर्फ जीरो दशमलव तीन प्रतिशत पानी का उपयोग ही पीने एवं आवश्यकताओं एवं अन्य आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु कर सकते हैं, क्योंकि शेष जल महासागरों, बर्फ, छत्रक भूमिगत जल झीलों, नदियों, जलाशयों, वायुमंडल आदि में समाहित हैं, जिसका प्रत्यक्ष रूप से दोहन व प्रयोग संभव नहीं है। यहाँ पर इस चार्ट को देखिए, महासागर में कितना प्रतिशत जल है? संतानवे दशमलव तीन प्रतिशत। सौ प्रतिशत में से संतानवे प्रतिशत जल महासागर में है। बर्फ छत्रक में दो दशमलव जीरो, भूमिगत जल जीरो दशमलव छः आठ, झीलों का अलवण जल जीरो दशमलव जीरो जीरो नौ, स्थलीय समुद्र एवं नमकीन झीलें जीरो दशमलव जीरो जीरो नौ, वायुमंडल जीरो दशमलव जीरो जीरो एक नौ, नदियाँ जीरो दशमलव जीरो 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 एक प्रतिशत। यानी कि ये सभी जल जो है पीने लायक नहीं है। इस सब में से सिर्फ जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत जल ही पीने लायक है और उपयोग करने लायक है। पृथ्वी पर जितने भी जल स्रोत हैं, हम उन सभी के जल पी नहीं सकते, अर्थात वह पानी हमारे प्यास बुझाने के काम नहीं आ सकती। इस जल को साफ करके ही पिया जा सकता है। बरसात में हमें खूब मीठे जल मिलते हैं, लेकिन वे जल भी हम रोक नहीं पाते। बरसात के जल हमारे छतों से गिरकर नालों, खेतों, नदियों से होता हुआ समुद्र में जाकर मिलता है और फिर खारा हो जाता है और पीने लायक नहीं रह जाता। नदियों, तालाबों और बरसात का पानी सूर्य के ताप से वाष्प में बदलकर आकाश में चला जाता है, फिर ठंडा होकर बादल बन जाता है और फिर जहाँ तहाँ बरसता है। यह चक्र निरंतर चलता रहता है, उसे जल चक्र कहते हैं। यहाँ पर इस नोट को देखिए, यहाँ पर है 22 मार्च को जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। इसलिए हमें कहा जाता है कि जल को हमें बचा कर रखना चाहिए, जल का संरक्षण करना चाहिए। सागरों का जल ही वाष्पित होकर बरसात के माध्यम से हम तक बार बार पहुँचता है। हम सभी को जल बर्बाद नहीं करना चाहिए। हम सबको ऐसा करके पीने योग्य पानी को बचाना चाहिए। इससे भूमिगत जल का स्तर भी बना रहता है। अब यहाँ पे है क्वेश्चन कि जल स्तर क्या होता है, तो इसका आंसर देखिए। बरसात का कुछ जल रिसकर धरती के अंदर चला जाता है, जहाँ वह मिट्टी के परतों, चट्टानों की छेदों में फैल जाता है। धरती के नीचे फैलकर ये जल क्षेत्र बना लेते हैं। उसी जल के ऊपरी सीमा को जल स्तर कहते हैं। अब एक क्वेश्चन और है, क्या जल स्तर सभी जगह समान होता है? तो नहीं, जल स्तर की गहराई तो सभी जगह समान नहीं होती, उनकी सिर्फ ऊपरी सतह समान होती है। यह तो स्थान विशेष की मिट्टी, ऋतु या फिर जल के दोहन के अनुसार घटता बढ़ता रहता है। दोस्तों, जब आप इस पैराग्राफ को पढ़ेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि जल स्तर क्या होता है, और इस पैराग्राफ को आप लोग ज़रूर पढ़िएगा।
जब हम चापाकल या बोरिंग, नलकूप, कुआँ के जरिए धरती से जल निकालते हैं तो धरती के अंदर का जल स्तर घटता जाता है। ठीक वैसे ही जैसे कि आप किसी जूस की बोतल में या फिर वाटर बोतल में स्ट्रॉ लगाकर आप पिएंगे तो उससे क्या होता है, सारा पानी या फिर जूस उस बॉटल से खाली हो जाता है। तो इसी तरह जल स्तर भी, जब हम नलकूप या फिर बोरिंग के ज़रिए धरती से जल निकालते हैं तो वहाँ का जल स्तर जो है घट जाता है, पानी कम हो जाता है वहाँ का, तो इसी को जल स्तर घटना कहते हैं। अगर हम इसी तरह धरती के जल को निकालते रहे तो एक दिन जल का स्तर एकदम समाप्त हो जाएगा। जरा सोचो, अगर ऐसा हो तो क्या होगा। जल स्तर बढ़ाने का कोई उपाय नहीं है, ये क्वेश्चन है। हमें पानी की खेती करनी शुरू कर देनी चाहिए। अब पानी की खेती कैसे की जाती है, तो यहाँ पर हम देखते हैं गुजरात से सीख। गुजरात के लोग पहले ऐसा करते थे, सबसे पहले उन्होंने ही ऐसा किया, इसीलिए यहाँ पर दिया गया है। गुजरात का कठियावाड़ क्षेत्र एक शुष्क प्रदेश है जहाँ बहुत कम या ना के बराबर फसलें होती है। यहाँ राजेंद्र सिंह द्वारा स्थानीय लोगों के सहयोग से छोटे-छोटे नालों पर बिना खर्च किए स्थानीय रेत और मिट्टी के छोटे-छोटे बांध बनाए गए, जिससे न केवल सिंचाई के लिए जल स्तर उपलब्ध हुआ बल्कि इससे जल जमीन के नीचे रिस कर गया। इससे भूमिगत जल स्तर भी बढ़ा। उसी के कारण आज उस क्षेत्र में भरपूर फसलें पैदा हो रही है। श्री राजेंद्र सिंह के इसी प्रयास के कारण इन्हें मैग्सेसे पुरस्कार मिला। इस तरह के प्रयास को ही वाटर हार्वेस्टिंग कहते हैं। वर्षा के जल को छोटे तकनीक से रोक लेना और उसे पुनः धरती के अंदर भेज देना। बरसात का पानी छतों से गिरकर नालियों, सड़कों, खेतों से होता हुआ नदियों तक और फिर नदियों से समुद्र तक पहुंच जाते हैं। समुद्र में मिलकर यह मीठा जल खारा हो जाता है। हमें बरसात के पानी को नालियों में ना जाने देकर अपने घरों के आसपास धरती में गड्ढे बनाकर रोक लेना चाहिए। ये जल धीरे-धीरे पुनः धरती में समा जाएंगे और धरती में समाने के बाद क्या होगा, जल स्तर बढ़ेगा। क्वेश्चन है कि समुद्र का पानी खारा क्यों हो जाता है? बरसात का पानी जब तालाबों, खेतों से होता हुआ नदियों में बहता है तो अपने साथ मिट्टी, बालू, पत्थर और खनिज व लवणों को बहा लेती है। फिर यही पानी समुद्र में जा मिलता है। लगातार वाष्पीकरण के कारण जल तो भाप बनकर उड़ ही जाता है, जबकि लवण भारी होने के कारण वहीं जम जाता है। आज समुद्र के जल में औसतन एक किलोग्राम जल में लगभग 35 ग्राम नमक घुली हुई है, इसलिए समुद्र का पानी नमकीन यानी कि खारा हो जाता है।
समुद्र का पानी खारा होता है जब उसमें नदी का पानी मिलता है तो नदी का पानी भी स्वतः खारा हो जाता है। समुद्र के जल में अगर नदी का पानी मिल जाए तो नदी का पानी भी अपने आप ही खारा हो जाता है। अगला क्वेश्चन है कि झील क्या होता है। आप में से कई सारे लोगों ने झील देखा भी होगा, तो चलिए इसका डेफिनेशन भी देखते हैं। दूर तक फैला शांत जल से भरा एक विशाल गहरा क्षेत्र होता है, यही झील कहलाता है। यह जल का एक बड़ा स्रोत है। बिहार में भी आ, कई झील हैं। बिहार में जो झील है उसका नाम है कांवड़ झील और बड़ेला झील। कांवड़ झील बेगूसराय में है और बड़ेला झील वैशाली में है। मुंबई में सागर है, अरब सागर। अब यहाँ पे सागरों के बारे में दिया गया है। पृथ्वी के बड़े भूभाग को अथाह जल राशि ने घेर रखा है। इनका जल हमेशा गतिमान रहता है, जो प्राय महाद्वीपों को अलग करता है, महासागर कहलाता है। महासागरों के एक भाग को सागर कहते हैं, जो प्रायः किसी अवरोध के कारण पूर्ण रूप से महासागर से नहीं मिलता है। जब समुद्री सतह पर हवाएं चलती है तो हलचल से तरंगें उत्पन्न होती है। हवाएं जल को ढकेलती है, इनसे जल ऊपर नीचे होने लगता है, जिसे लहरें कहते हैं। एक लहर दूसरी लहर को जन्म देती है और इस तरह जल को धक्का देकर तह तक पहुंचाती है। यही कारण है कि सागरों महासागरों का जल हमेशा गतिमान रहता है। लहरों के कारण ही सागरों और महासागरों का जल जो है हमेशा गतिमान रहता है, कभी भी वो स्थिर नहीं रहता है। अब यहाँ पे महासागरों के नाम हैं प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर और आर्कटिक महासागर। महासागरों में ज्वार भाटा भी उठते हैं। तो चलिए हम अब ज्वार भाटा के बारे में जानते हैं। ज्वार भाटा क्या होता है? समुद्र की लहरें सर्वाधिक ऊंचाई तक उठकर तट के बड़े हिस्से को डुबो देता है तो उसे ज्वार कहते हैं। और लहरें जब अपने निम्नतम स्तर तक आकर तट से पीछे चली जाती है तो उसे भाटा कहते हैं और यह प्रतिदिन दो बार होता है। इस फिगर के जरिए दीर्घ एवं लघु ज्वार के समय सूर्य और चांद की स्थिति को दर्शाया गया है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा सूर्य एवं चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण होता है। जब चंद्रमा समुद्र के निकट आ जाता है तो चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण से उसका जल ऊंचाई की ओर चढ़ता है, यही ज्वार है, और उतरता है तो उसे भाटा कहते हैं। ऐसा समुद्र में हर स्थान पर लगभग 24 घंटे में दो बार चढ़ाव उतार होता है। जब ज्वार आते होंगे तो समुद्र के अंदर की ढेर सारी मछलियाँ भी तट पर आ जाती होंगी, ये क्वेश्चन है। मछलियों के अलावे सीप, घोंघे, मिट्टियाँ, बालू सभी तट पर आ जाते हैं, लेकिन ज्वार के समय समुद्र की लहरें तट के किनारे के कई नौकाएं भी खींच कर अंदर तक ले जाती है। इससे जान माल की भी हानि होती है।
तो इसलिए इनसे सचेत रहना चाहिए। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही एंड हम नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर में दिए गए सभी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।